च्री नाज्जी गुरुजी को अलग आदेश, माभगवती को अलग आदेश, रांची वाले भहिरा बाबा को अलग आदेश, आप सभी को आदेश, आदेश च्री नावरात्र शुरू हो रहा है और कोशिश होता है कि हर बार ऐसे नावरात्रों में कोई ऐसी साधना की जाए जिससे की जीवन और सरल और माभगवती का आशिरवात प्राप्त हो मैं आप लोगों को मा चिंता मनी की साधना दे रहा हूँ भगवती चिंता मनी की साधना वो साधना है जिसको करने के बाद आप चिंता मुक्त हो जाएंगे इसका शब्दार्थ और भावार्थ ये होता है कि एक बार आपने ये साधना को कर लिया तो आपको किसी भी चीज की चिंता नहीं होगी आपको धन और वैभव की कमी नहीं होगी, पराक्रम की कमी नहीं होगी, पारिवारिक सुक समरिद्धी बनी रहेगी ऐसे तो नवरातरों में बहुत तरीक की साधनाएं होती हैं बहुत तरीक के शक्तियों को प्राप्त किया जा सकता है दस महाविद्या की साधना भी होती है पिछले नवरातरों में मैंने दी थी आप लोगों को इस बार चिंता मनी देवी की साधना इसले दे रहा हो ताकि आप सभी प्रसन रहो जीवन में प्रसन रहना बहुत आवश्यक है और जब तक मन व्यतित रहे और आप परिशान रहें किसी भी चीज की चिंता रहे चाहे वो रोग की चिंता हो चाहे धन की चिंता हो या परिवार पर ध्यान नहीं जाता है, साधनाएं भी नहीं होती है, तो नौ दिन तक आप लोग ये साधना करेंगे, नौ दिन में एक तै संख्या तक आप लोगों को इसका जाप करना है, उसका प्रति दिन दो माला इसका जाप करना है, तो साधना कैसे करेंगे, मा भगवती देवी दु पूजा का जो वेवस्था मैंने आपको पहले बतायता वही होगा, उसको मैं संचेप में अभी बता रहा हूँ, संचेप में पूजा विधान बताने के बाद आप लोगों को मंत्र विधान बताऊंगा, तो माभगवती देवी की पूजा कैसे होती है, सबसे पहले खुद को आप शुद करो, जो मंत्र है ओम आप वित्रो पवित्रो वा उससे जल छीट लो, ठीक है, उसके बाद तिलक करो, फिर आजमनी से ओम केशवाई नमहाओं, नारायनाय नमहाओं, माधवाई नमहाओं, गोविंदाय नमहाओं, चार बार करो, फिर संकल्प लो कि हेमा भगव माभवती, देवी चिंतामनी, मैं संकल्प लेता हूँ, कि इस शरद्य नवरात्र में, मैं पूरी निष्ठा के साथ आपकी साधना करूँगा, और जीवन भर आपकी भगती करूँगा, इसमें अपना नाम, अपना गोत्र, अपना मूल, अपना स्थान, ये बोल कर, हाथ मे एक पान, कपत्ता, एक सुपाड़ी, और एक द्रव्य, जल और अक्षद, ऐसा लेके माभवती के सामने छोड़ देना, उसके बाद माभवती देवी का आवाहन करना, जो कुंजिका में मंत्र है, जागरतम ही महादेवी, जपम सिद्धम कुरश में, एमकारी सिश्य रूप आवाली के क्लीमकारी कामेर रूपे निये, बीज रूपे नमुस्तुते, ऐसा बोलकर माटा का आवाहन करके माटा को जागरत करना, फिर मा को आसन देना, ओम सर्व मंगल मंगली, शिवे सरवतोशादिके, शरनीत रंबगई गवरी, नारायनी नमुस्तुते, श्री जगद चिंतामनी देव्वेई नमहा अस्थाने पुष्पानी समर्पयानी और जो आसन है उस पर पुष्प रख देना फिर मा को पुष्प देना और उसके पुष्पांजली समर्पयामी पुष्प देना अच्छा हर लाइन में श्री जगदंबा चिंतामनी देव्वेई नमहा इस चिंतामनी देवेई नमाहा पदयो पदम समर्पयामी जल दे दिया फिर अरग देंगे तो अरग में क्या है तो अरग में जल रखते हैं उसमें थोड़ा सा चंदन एक फूल और अक्छत देते हैं पानी में और उसके आद उसको ऐसे छू करके मा को बोलना है अरग को चुहेंगे और बोलेंगे श्री जग्दंबा चिंतामनी देवेई नमाहा हस्तयो और गया समर्पयामी फिर जैसे आचमनी देंगे तो आचमनी क्या होता है जल में कपूर मिला करके देते हैं तो उसमें फिर वैसे हैं श्री जगदंबा चिंतामनी देव्याई नमाहा आचमनम समरपयामी और वो जल मा के पास देंगे जो ऐसे मूर्ती पिना दे करके जो सामने पुष्प दियाना उस पे देना चाहिए सनान के लिए सनाना आर्थे जलम समरपयामी उसमें गंगा जल देंगे ठीक है उसके आद सामाने जल देंगे भगवती को को सनान गंगा आचमनम सनाथे पूर्ण आचमन्याम जलम समरपयामी तो वो आचमनी हो गया जब सनान के बाद जो आचमनी होता वो देंगे उसके बाद क्या दुद्ध से स्नान कराएंगे तो दुद्धम स्नानम समरपयामी तही फिर देंगे तो दही स्नानम समरपयामी फिर से मैं बोल रहा हूँ कि सब में श्री जगदंबा चिंदा मनी देवे नमह बोलेंगे ठीक है दही स्नान तो दही स्नानम समरपयामी गृत स्नान तो घी द सब्सक्राइब एडिया माझमंध सब्सक्राइब करता धागा लेकर के दीजेगा, फिर चंदनम समर पयामी, हरिद्र चुर्ण समर पयामी, कुमकुम समर पयामी, सिंदूर समर पयामी, काजल समर पयामी, उसके बाद बिल पत्र समर पयामी, आभूशम समर पयामी, फिर पुष्प माला समर पयामी, उसके नाना परिमल द्रव्यम समर तो पैसा देंगे, पूजा के दुकान में आपको मिलेगा, ठीक है, उसके धूप दिखाएंगे, तो दूप दिखाएंगे, तो कैसे दिखाएंगे, श्री जगदंबा, चिंतामनी, देवजाई नमहा, धूपम, क्रिह अपामी, दीब दिखाएंगे, तो दीपम, दृष्याम न वेद्यामी, फिर रितूफल देंगे, तामबू फल देंगे, और अंत में दक्शिना दे देंगे, तो यह मा का जो पूजा विधी है, वो समाप्त हो जाएगा, उसके आथ खढ़ा हो करके प्रदक्शिना करेंगे, फिर मंत्र पुस्पांजली करेंगे, इसके बाद हाथ में एक फूले लेंगे और उसके बाद बोलेंगे ओम कात्याई니 विदमहे कन्य ओमारी धीब मही तन्नो दुर्गा प्रचो दयार ओम वग्रतुणडाय विदमहे एकदनताय धीब मही तन्नो दंती प्रचो दयार इसके बाद पुशपांजली का जो मंत्र है ओम नाना इशू मात्री रूपे न संस्ता नमस्तसे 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 नमश्तसे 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 आपने कर लिया, उसके बाद पूजा शुरू करेंगे, देखो दीब का मंत्र मैंने एक दूसरा वीडियो में दिया था जो दीब जलाना है, यह सब मंत्र आप अलग से कर लेंगे, इसके बाद हम लोग मुख्य पूजा पे आएंगे ठीक है तो मुख्य पूजा क्या है रुदराक्ष की माला ले लिजेगा जो नवरात्री का शैदिस बर आप विभाजित कर लिजेगा इकीस हजार जाप आपको इकीस हजार जाप करना है मंत्र है ठीक है इसका जाप करके इसका दशान सवन करेंगे दशमी के दिन ठीक है और उसके बाद कन्या को भोजन ब्राह्मन को भोजन तरपन और मार्जन करेंगे ये मंत्र उसके बाद आपका सिद्ध हो जाएगा भगवती आपके साथ रहने लगेगी लेकिन ये मंत्र पैंसिलीन की तरह है पैंसिलीन में क्या होता है कि आपने पैंसिलीन इंजेक्शन लेना चोड़ दिया तो उसका और चिंता मुक्त परहिएगा जीवन का जो मूल भूत स्ट्रगल है न वो चिंता मुक्त होने के लिए ही होता है और सिर्फ इस एक साधना से कोई तंत्र मंत्रियां दोंगे इस साधना से आप चिंता मुक्त हो जाएगा तो आप लोगों से अनुरोध है कि इस नवरात्री में इस साधना को जरूर कीजिए या आप सभी के लिए हैं सभी ग्रियस्त लोग घर में बैटके इसकी साधना कर सकते हैं अब आता हूँ अपने विशेपे जिसको साधना का बेसिक सीखना है एक तारिक से नया बेसिक ग्रूप शुरू हो रहा है पेड ग्रूप है आप उसमें जुड़ सकते हैं नंबर है 9431188585 जिनको अगले साधना शिविर में आना है जो कि दिसंबर में है उसके लिए अपने चालू हो गया है वेबसाइट पर हमारे जिनको मुझसे अपॉइंट्मेंट रही है तो मेरा वेबसाइट है www.agvortantrahasya.xyz उसमें अपॉइंट्मेंट सेक्षेन है उसमें जाकर के आप मेरा डारेक्ट अपॉइंट्मेंट ले सकते हैं डारेक्ट फोन पर बात करने को इसमें रूद रनाप अड़ी डेट ओप सीम फोर यह सर्च कीजिएगा तो आपको मेरा प्रोफाइल दिखेगा आप उसमें डारेक्ट कॉल करके मुझसे बात कर सकते हैं आज में यह नहीं मबब होती है देवी चिंतामनी आप सभी वो चिंतामुकर रखें ऐसे मेरी काम नहीं है आप सभी को आदेश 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 आदेश